Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So students, Madhya Pradesh SET paper one में टीचिंग एप्टीट्यूड में आज हम कवर करेंगे इवैल्यूएशन सिस्टम यानी कि मूल्यांकन प्रणाली। सो, आप सभी को पता है कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में जब एक ये स्टेप कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद टीचर्स भी स्टूडेंट को इवैल्यूएट करते हैं यानी कि उनका मूल्यांकन करते हैं एंड स्टूडेंट्स भी टीचर को इवैल्यूएट करते हैं कि उन्होंने कैसा पढ़ाया एंड किस तरह से एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए। तो ये मूल्यांकन प्रणाली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। सो, इस सेशन में हम देखेंगे कि क्यों ये सिस्टम इंपॉर्टेंट है एंड क्या इसके बेसिक फंक्शंस होते हैं। इस इस वाले सेशन को आप सभी एंड तक देखते रहिएगा एंड उसके बाद हम नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे इवैल्यूएशन सिस्टम के डिफरेंट टाइप्स जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो पेपर वन प्रिपरेशन के लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है, जिसमें कि 100% सिलेक्शन की मैं आपको गारंटी देती हूँ। इसमें आपको फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, जिसमें कि स्मार्ट एंड शॉर्ट ट्रिक्स की मदद से आपके सारे कॉन्सेप्ट्स हम क्लियर करेंगे। Full syllabus notes, full syllabus mock test, जिसमें से कि एज इट इज क्वेश्चंस हर बार एग्जाम में आते हैं। All previous year questions with solution and 2000 plus MCQ question bank हम आपको देते हैं, जिसमें कि हर एक क्वेश्चन के आंसर के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी मिलती है। एंड इसमें से एज इट इज बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, जिससे कि स्टूडेंट्स का बहुत इजीली एग्जाम क्वालिफाई हो जाता है। एंड इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप की मदद से आप लोग इजीली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। जनरली इसकी फी है थ्री थाउजेंड रुपीज, लेकिन स्टूडेंट्स आज मैं आपको देती हूँ बहुत ही अच्छा डिस्काउंट, यानी कि इस कंप्लीट कोर्स के लिए आपको सिर्फ टू थाउजेंड रुपीज पे करने होंगे, जिसको कि लगातार एक साल तक आप यूज कर सकते हो। तो आज ही इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करके आप अपना ड्रीम पूरा कर सकते हो। पेपर वन कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप Global Online ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो, जो कि बिल्कुल फ्री ऐप है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद स्टोर सेक्शन पे जाकर के सर्च बार में आपको लिखना है मध्य प्रदेश सेट एग्जाम 2023। देन आपके सामने इसका ओवरव्यू आ जाएगा, जो कि ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। देन आपको जाना है इसके कंटेंट सेक्शन पर। यहाँ पर आप देख सकते हो full syllabus mock test, 2000 plus MCQ PDF and आपको यूनिट वाइज सेपरेट फोल्डर्स मिल जाएंगे, जिसमें कि एग्जाम ओरिएंटेड वे में यहाँ पे video lectures and notes available है। यहाँ पे अगर किसी भी यूनिट पे अगर आप डायरेक्टली क्लिक करते हो तो आपको theory lectures, MCQ lectures, full syllabus notes and test series मिलती है, जो कि डेफिनेटली आपके फर्स्ट अटेम्प्ट में भी इस एग्जाम में अच्छा स्कोर करने में आपको मदद करेगा।
इस पे कि आज हम बात करने वाले हैं इवैल्यूएशन सिस्टम के बारे में। तो इवैल्यूएट करना यानी कि मूल्यांकन करना किसी भी चीज का। अब देखो, जैसे कि यूजीसी नेट का ही एग्जाम्पल लेते हैं। मैं सबसे पहले रियल लाइफ एग्जाम्पल से ही शुरू करती हूँ, ठीक है। नेट एग्जाम है, आप लोगों ने एग्जाम दे दिया। एग्जाम देने से पहले बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो कि मॉक टेस्ट देते होंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करते होंगे। तो यहाँ से आपको क्या होता है, आप अपने आप को मूल्यांकन देते हो।
आप अपने आप को इवैल्यूएट करते हो कि आपकी प्रिपरेशन कितनी है। वहीं फिर आप यूजीसी नेट का जो फाइनल एग्जाम होगा, ठीक है, वो एग्जाम दोगे, उस एग्जाम का जब रिजल्ट आएगा वो होगा आपका फाइनल इवैल्यूएशन, यानी कि मूल्यांकन होगा कि आपने इतने महीने इतने समय क्या पढ़ा, आप उसके बेसिस पे अपना मूल्यांकन कर सकते हो, राइट। सो हर एक फील्ड में, चाहे वो, अ, कोई भी सब्जेक्ट की हम बात करें, चाहे किसी टैलेंट की बात करें, चाहे हमारे जो स्कूल कॉलेज के करिकुलम होते हैं उसकी बात करें, या फिर यूजीसी नेट जैसे किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की बात करें, इवैल्यूएशन एक मेजर रोल प्ले करता है। इसीलिए ये टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर साल एग्जाम में पूछा जाता है। सो देखते हैं इसकी ऑफिशियल डेफिनेशन क्या है। So evaluation is the process of making judgments based on evidences and interpretations gathered through examination and assessment and on the basis of agreed upon criteria. यानी कि मूल्यांकन क्या है, परीक्षा, अ, एक तरह से हम बोल सकते हैं कि जो भी हमारे सामने एविडेंसेस हैं, जो भी हमने किसी के बारे में इंटरप्रेट किया था, उस चीज का एक फाइनल असेसमेंट है, उस चीज का एक फाइनल एविडेंस है इवैल्यूएशन। अब इवैल्यूएशन के बहुत से टाइप्स होते हैं, लेकिन एक सबसे छोटा इवैल्यूएशन जो होता है वो मैं आपको बताती हूँ। अब देखो, एक रियल लाइफ एग्जांपल ही मैं बताती हूँ आप लोगों को। आप इसे बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हो सकते हैं अभी जो कि हमारे चैनल पर नए आए हैं, ठीक है। तो आप लोग क्या करोगे, आप लोग अगर पहली बार मुझे सुन रहे हो या हमारे चैनल पे किसी और टीचर की वीडियोस आप देख रहे हो, तो आप उसी बेसिस पे हमें इवैल्यूएट करोगे। अभी ये आपकी फर्स्ट वीडियो है, आपने अभी तक मुझे इवैल्यूएट कर दिया होगा कि ये मैम आगे चल के अच्छा करवा सकती है या नहीं करवा सकती। जिस टाइप से हम पढ़ना चाहते हैं, जिस तरह से हम पढ़ना चाहते हैं, क्या ये मैम उस तरह से करवा पाएगी या नहीं करवा पाएगी, उस बेसिस पे अभी तक आप लोग मुझे इवैल्यूएट कर चुके होंगे, राइट। सो ये होता है छोटे-छोटे इवैल्यूएशंस। अब आप लोग प्रोफेसर बन जाओगे। एक हम टीचर का एग्जाम्पल लेते हैं एंड मल्टीपल स्टूडेंट्स हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको इस, अ, इमेज में नजर आ रहा होगा, ठीक है। ये टीचर का आज क्लास में फर्स्ट डे था। टीचर ने स्टूडेंट्स को पहले ही दिन से इवैल्यूएट करना शुरू कर दिया। किस बेसिस पे? पहले तो उन्होंने थोड़ी बहुत उनकी हरकतें नोट की, इवैल्यूएट कर दिया कि हाँ ये शरारत करता है बच्चा, ये अच्छा नहीं हो सकता पढ़ाई में, इस तरह से। या फिर उनकी नोटबुक देख ली या उनका प्रीवियस रिजल्ट देख लिया, उस बेसिस पे स्टूडेंट्स को इन्होंने फर्स्ट डे पे ही इवैल्यूएट कर दिया। यहाँ पे इवैल्यूएशन सिस्टम में हमेशा एक टीचर को यही बताया जाता है कि इस तरह का इवैल्यूएशन बहुत ही ज्यादा गलत होता है, कभी भी किसी स्टूडेंट को इस बेसिस पे इवैल्यूएट नहीं करना चाहिए, राइट। अब एक और एग्जाम्पल के साथ हम देखते हैं।
मान लीजिए एक स्टूडेंट है जो कि सिंगिंग में बहुत अच्छा है, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड वो सिंगिंग में ले सकता है, लेकिन वही स्टूडेंट मैथ में जीरो, सॉरी टेन रख लेते हैं, टेन आउट ऑफ हंड्रेड ले सकता है, ठीक है, इससे ज्यादा वो कभी स्कोर नहीं कर पाता। तो एक टीचर क्या इस बेसिस पे उस स्टूडेंट को इवेल्युएट कर सकता है कि वो अपने लाइफ में कुछ नहीं करेगा? सो ये मेथड बिल्कुल गलत होता है, क्योंकि अगर एक स्टूडेंट एक फील्ड में अच्छा नहीं है, इसका मतलब हो सकता है कि वो दूसरे किसी फील्ड में अच्छा हो, उसको किसी दूसरी चीज में इंटरेस्ट हो। तो ये एक टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो हर एक स्टूडेंट को फाइनली कभी भी इस तरह से इवेल्युएट ना करे एंड कभी भी डीमोटिवेट ना करे। ये मेजर, अ, पॉइंट है इस टॉपिक को यूजीसी नेट के सिलेबस में लेकर आने का। सो आई होप अभी तक इवैल्यूएशन क्या है, क्यों इसको यूज किया जाता है एंड एज अ टीचर किस तरह से आप लोगों को किसी को इवैल्यूएट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, ये सब चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं, राइट। सो आई होप यहाँ तक का कॉन्सेप्ट आपका बिल्कुल क्लियर है, तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब आते हैं कुछ बड़े रिसर्चर्स हैं, कुछ बड़े प्रोफेसर्स हैं जिन्होंने इवैल्यूएशन पे कुछ अपनी डेफिनेशंस दी हैं। ये definitions examination point of view से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में आपके सामने है, आप इसको अच्छे से देखिएगा। तो सबसे पहले अगर हम टकमैन की बात करें तो उन्होंने ये कहा कि evaluation is a process wherein the parts, process or outcomes of the program are examined to see whether they are satisfactory, particularly with reference to the program stated objectives of our own standards of excellence. तो उन्होंने सिर्फ यही कहा कि इवैल्यूएशन जो एक प्रोसेस है, एक ऐसा प्रोसेस है जिसके रिजल्ट से, जिसके आउटकम से हम एग्जामिन कर सकते हैं अगर वो सेटिस्फैक्ट्री है नहीं है, किस लेवल पे उसका आउटकम आया है, वहां से हम बता सकते हैं कि वहीं से हम हर चीज को इवैल्यूएट कर सकते हैं, वहीं से हम चीज को जज कर सकते हैं। एक ये टकमैन ने बोला था। दूसरी डेफिनेशन है मोफेट ने ये दी थी, इन्होंने बोला है कि evaluation is a continuous process. इस टर्म को याद रखिएगा, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि क्या इवैल्यूएशन एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस है या नहीं है। So yes, evaluation is a continuous process and is concerned with more than the formal academic achievement of the student. ये वही बात है जो मैंने आपको बताई कि एकेडमिक्स में एक स्टूडेंट कितना स्कोर करता है, उसके अलावा भी किसी पर्सन को, किसी स्टूडेंट को हम इवेल्युएट कर सकते हैं, ठीक है। एकेडमिक अचीवमेंट्स के अलावा भी इवेल्युएट करने को बहुत कुछ हो सकता है। If it interested, if is it is interested in the development of the individual in terms of the desirable behavioral changes in relation to his feelings and actions.
सो डिजायरेबल चेंजेस भी हो सकते हैं जब हम किसी को इवेल्युएट करते हैं। सो, वही बात बोली जाती है, जैसे मैंने अपना ही एक एग्जाम्पल लिया कि बहुत से स्टूडेंट्स ने अभी तक मुझे इवेल्युएट कर दिया होगा कि मैम को हम, अ, टेन में से कितना स्कोर देंगे। तो हो सकता है, वैसे ये है नहीं, मैं बस एग्जाम्पल के लिए बोल रही हूँ, हो सकता है कि मैं यूजीसी नेट पेपर वन पढ़ाने में इंटरेस्टेड ही ना हूँ, बहुत से रीजंस हो सकते हैं। हो सकता है कि किसी टीचर को यूजीसी नेट पेपर वन का नॉलेज ही ना हो एंड उनका पेपर वन बहुत स्ट्रांग हो। कुछ भी कंडीशन यहाँ पे हो सकती है। तो विदाउट चीजों को डिटेल में समझे इवेल्युएशन करना बहुत ही एक गलत तरीका होता है। एंड एग्जाम में इसी तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये जो क्वेश्चन आपके सामने है ये एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, यूजीसी नेट एग्जाम में ही पूछा गया है। इसमें बोला गया है the main objectives of student evaluation of teachers are, ठीक है। सो मेन ऑब्जेक्टिव जो एक टीचर स्टूडेंट्स को इवेल्युएट करते हैं उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? To gather information about student weakness, यानी कि एक टीचर एक स्टूडेंट की वीकनेस के बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठा करना चाहता है, गैदर करना चाहता है। To make teachers take teaching seriously, कि शिक्षक जो है वो गंभीरता से पढ़ाना शुरू कर दें, इसलिए ये किया जाता है, इवेल्युएशन किया जाता है। To help teachers adopt innovative methods of teaching, यानी कि टीचर्स की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो नवीन तरीकों का यूज करके पढ़ाना शुरू कर दे। To identify the areas of further improvement in teacher traits, यानी कि जो भी आपके टीचर ट्रेट्स होते हैं, जो भी शिक्षक के लक्षण होते हैं, उसमें सुधार करना चाहिए, उनको इंप्रूवमेंट लेकर के आनी चाहिए बहुत सी चीजों में, ठीक है। सो यहाँ पे बोला है कि स्टूडेंट इवैल्यूएशन ऑफ टीचर को लेकर के कौन सी स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। Options are A and B, B C D, A B C and A only. तो राइट आंसर क्या होगा? आप इसको एक बार आराम से चाहो तो फिर से पढ़ सकते हो, वीडियो को पॉज करके देन आंसर एक बार खुद देखिएगा, राइट। सो इसका आंसर मैं भी बता देती हूँ, that is option number two, B C and D. तो इवैल्यूएशन का मेजर फोकस इसी बात पे होता है कि हमें स्टूडेंट्स की वीकनेस को फाइंड आउट नहीं करना होता। इवैल्यूएशन का मतलब होता है कि टीचर टीचिंग को सीरियसली ले एंड वो ये चीज समझे कि स्टूडेंट्स को क्या हमारा पढ़ाने का तरीका समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है। इनोवेटिव मेथड्स को यूज करें। अभी जैसे मैं आपको हर एक चीज आपने देखा होगा अगर रेगुलर स्टूडेंट्स हो तो हर एक चीज मैं आपको रियल लाइफ एग्जाम्पल के साथ समझाती हूँ। अगर मैं यही करूं कि हाँ ये डेफिनेशन इंग्लिश में है, ये हिंदी में है, पढ़ा और आगे हो गए, तो क्या आप लोगों को ये मेथड पसंद आएगा? नहीं आएगा। इसीलिए ये इनोवेटिव मेथड्स हैं कि हम हर एक चीज को रियल लाइफ एग्जाम्पल से प्रेजेंट करें, सो that student जल्दी समझ भी जाए एंड हमेशा याद भी रख सकें। एंड फर्दर इंप्रूवमेंट्स कैसे हो सकती हैं? अब जैसे, अ, मैंने जब नया ज्वाइन किया था तो टीचिंग में बहुत कमियां थी, अब जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं हमें पता चल रही हैं चीजें, हम और अच्छे से अपनी बात को प्रेजेंट कर पा रहे हैं। तो ये सब चीजें होती हैं इवैल्यूएशन की मदद से, इसीलिए राइट आंसर है यहाँ पे B, C and D only. So I hope ये क्वेश्चन आप लोगों का बिल्कुल क्लियर है। सो स्टूडेंट्स, कैसी लग रही है आपको ये वीडियो? अभी तक का सब समझ आ रहा है, पढ़ाने का तरीका समझ आ रहा है? <clears throat> क्या आप मुझे इवैल्यूएट कर रहे हो? ये सारी चीजें कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि हमारा टॉपिक भी वही है, इसी के साथ आप इवैल्यूएट भी कर दीजिए, राइट। नेक्स्ट अब बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इवैल्यूएशन सिस्टम की, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। So characteristics of evaluation system यानी कि मूल्यांकन प्रणाली के लक्षण। सो, ये क्या होता है? ये एक कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस होता है। मैंने प्रीवियस डेफिनेशन में भी बताया कि evaluation is a continuous process, it leads together with teaching learning process. So जहां पे एक टीचर टीच कर रहा है, एक स्टूडेंट कुछ लर्न कर रहा है, तो ये चीजें कॉन्टिन्यूअस चलती हैं, राइट। नेक्स्ट है कॉम्प्रिहेंसिव। कॉम्प्रिहेंसिव होता है as it includes everything that can be evaluated. So evaluation system हमें ये बोलता है कि पूरी दुनिया में हर एक चीज ऐसी है जिसको कि हम इवैल्यूएट कर सकते हैं। सो, ये विस्तृत चीजों, विस्तृत करता है हर एक चीज को, राइट। नेक्स्ट है लर्नर सेंटर्ड। अब लर्नर सेंटर्ड मैं आप लोगों को प्रीवियस लेक्चर में डिटेल में बता चुकी हूँ। लर्नर सेंटर्ड होता है जिसमें स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू को भी एक टीचर ध्यान में रखते हैं कि स्टूडेंट को कौन सा मेथड पसंद आ रहा है, कौन सा मेथड पसंद नहीं आ रहा, स्टूडेंट किस लैंग्वेज में पढ़ना चाहते हैं, स्टूडेंट को मेरा पढ़ाने का कौन सा तरीका चाहिए, इसमें पूरा फीडबैक स्टूडेंट्स दे सकते हैं। जैसे हर क्लास के बाद मैं भी आपको बोलती हूँ कि आप कमेंट करके अपना फीडबैक दीजिए। तो ये क्या है, ये एक स्टूडेंट सेंटर्ड या फिर जिसको हम लर्नर सेंटर्ड मेथड बोलते हैं, ये वो है कि आप लोगों को हम पूरा अधिकार दे रहे हैं, आप लोगों को हम पूरी पावर दे रहे हैं कि आप अपना फीडबैक, अपना इवैल्यूएशन, हर एक चीज़ जो आपके दिमाग में है हमसे रिलेटेड, लेक्चर से रिलेटेड, सिलेबस से रिलेटेड, वो आप हमें बताइए। हम उस बात को ज़रूर सुनेंगे, ज़रूर उस चीज़ को ध्यान में रखेंगे, राइट। नेक्स्ट है रेमेडियल। सो रेमेडियल का मतलब होता है evaluation comments on the results which help in remedial work. It is not a remedy evaluation in remedial in nature. ठीक है, सो जो भी रिजल्ट आते हैं उससे हम कुछ ना कुछ सीखते हैं, उपचारात्मक होता है। अब जैसे आप मुझे बताओगे इवैल्यूएशन करने को मैंने कहा, सपोज कोई स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको ऐसा लगता होगा कि मैम हिंदी में ज्यादा एक्सप्लेन करते हैं, मैम इंग्लिश में कम एक्सप्लेन करते हैं, ये हो सकता है। तो इस चीज को मैं रेमेडियल वे में लेकर के जाऊंगी कि हाँ किसी ने मुझे कुछ सजेस्ट किया है तो मैं उसकी बात को फॉलो करूं, दैट इज कॉल्ड रेमेडियल। इस चीज को गलत वे में नहीं लेकर के जाना कभी भी कि हाँ ये तो मुझे टोक रहे हैं, मैं तो अच्छा पढ़ा रही हूँ। इस चीज को उपचारात्मक वे में लोगे तो ही एक इवैल्यूएशन सिस्टम जो है सक्सेसफुल माना जा सकता है। I hope इस तरह के एग्जाम्पल्स के साथ आप लोग समझ रहे हो क्या मैं कहना चाहती हूँ एंड किस तरह से एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं।
नेक्स्ट है कोऑपरेटिव प्रोसेस। सो इसमें क्या होता है, कोऑपरेटिव प्रोसेस होता है जिसमें students, teachers, parents, peer groups, peer groups होते हैं हमारे आसपास के लोग, जैसे क्लास में क्लासमेट्स होते हैं या हमारे आसपास कोई भी होते हैं, ये सबको आपस में कोऑपरेट करना चाहिए, एक दूसरे की सहायता करनी चाहिए, सहायक होना चाहिए। नेक्स्ट है टीचिंग मेथड्स। तो टीचिंग मेथड्स ऑफ इवैल्यूएशन, ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि हो सकता है स्टूडेंट ए को मेरा पढ़ाने का तरीका हंड्रेड परसेंट पसंद आ रहा हो, स्टूडेंट बी को मेरा पढ़ाने का तरीका फिफ्टी फिफ्टी लग रहा हो, स्टूडेंट सी को मेरा पढ़ाने का तरीका दस परसेंट अच्छा लग रहा हो। तो अपने अपने व्यूज होते हैं, क्योंकि लैंग्वेज की वजह से काफ़ी स्टूडेंट्स हट सकते हैं या लैंग्वेज की वजह से काफ़ी स्टूडेंट्स मेरी तरफ अट्रैक्ट हो सकते हैं। काफ़ी स्टूडेंट्स रियल लाइफ एग्जाम्पल की वजह से मेरी तरफ अट्रैक्ट होंगे, कई कई स्टूडेंट्स बोलेंगे कि बहुत डिटेल में पढ़ाया जा रहा है तो वो चले जाएंगे। तो ये टीचिंग मेथड्स होते हैं जो टीचर पे भी स्टूडेंट पे भी डिपेंड करते हैं कि एग्जैक्टली उनको क्या चाहिए, एग्जैक्टली उनको क्या इंस्ट्रक्शन देने को कहा गया है। That is called teaching methods. Next is common practice. So evaluation is a common practice among the proper growth of a child mentality and mentally and physically. So common practice होती है, अब किसी को एक ही बार देखकर हम इवैल्यूएट नहीं कर सकते, कॉन्टिन्यूअसली देखेंगे, मिलेंगे, बातचीत होगी। जैसे मेरे लेक्चर्स आप एक लेक्चर देखोगे, किसी दूसरी यूनिट का लेक्चर देखोगे, एमसीक्यूज में मुझे देखोगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। सो ये कॉमन प्रैक्टिस होती है। नेक्स्ट बात करते हैं टाइप्स ऑफ इवैल्यूएशन सिस्टम की। ये अब स्टूडेंट्स छह टाइप्स आपके सामने आपको नजर आ रहे होंगे। ये most most expected and most important है, हर साल पूछे जाते हैं, सभी के सभी टाइप्स इंपॉर्टेंट है। टाइप्स में क्या पूछा जाता है आपको, जैसे कि एक रियल लाइफ एग्जाम्पल दिया जाएगा। जैसे एग्जाम्पल्स मैं आपको अभी ये समझाते हुए बताऊंगी, सेम एज इट इज वही एग्जाम्पल्स आप लोगों को एग्जाम में पूछे जाते हैं एंड आपको बताना है कि ये कौन से इवैल्यूएशन का एग्जाम्पल है। सो बेसिकली सिक्स टाइप्स होते हैं इवैल्यूएशन के, जिसमें कि पहला है प्लेसमेंट इवैल्यूएशन, दूसरा है फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन, समेटिव इवैल्यूएशन। इसको थोड़ा सा पहले मैं आपको बताती हूँ। जैसे प्लेसमेंट इवैल्यूएशन होता है कि राइट पर्सन को राइट प्लेस पे, प्लेस राइट जगह पे प्लेस कर देना, प्लेसमेंट। जैसे कि यूनिवर्सिटीज में होता है जॉब प्लेसमेंट होती है कि जो पर्सन, मान लीजिए पर्सन ए की स्किल्स है कि वो बातों में बहुत अच्छा है तो उनको कॉलिंग के लिए हम जॉब दिलवा सकते हैं। पर्सन बी है जिनकी कलर कॉम्बिनेशंस और ये सब अच्छा है तो उनको हम डिजाइनिंग के लिए प्लेस करवा सकते हैं। तो दैट इज कॉल्ड प्लेसमेंट, यानी कि सही पर्सन को सही जगह पे प्लेस करना। इवैल्यूएशन उसका ऐसा किया जाता है कि उसको सही जगह पे प्लेस किया जाता है।
नेक्स्ट है फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन। फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन होता है जैसे कि क्लास चल रही है, क्लास में टीचर्स बीच-बीच में स्टूडेंट से क्वेश्चंस पूछते हैं। जैसे अभी मान लीजिए मैंने आपको इवैल्यूएशन की डेफिनेशन पढ़ा दी, उसके बाद मैं किसी भी स्टूडेंट को पूछूँगी कि आप सिंपल लैंग्वेज में आपने अभी तक क्या समझा वो मुझे बताइए। That is called formative evaluation, ठीक है। या फिर क्लास के एंड में ओवरऑल जो मैंने पढ़ाया चलो वो बताओ, इस तरह से जो टीचर्स पूछते हैं वो होता है फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन। नेक्स्ट होता है समेटिव इवैल्यूएशन। समरी, इसको आपने याद रखना है समरी से। समरी क्या होता है? किसी भी चीज के बिल्कुल एंड में, जो समेटिव इवैल्यूएशन होता है जो हमारे फाइनल एग्जाम्स होते हैं बिल्कुल एंड में, यानी कि पूरे सेमेस्टर के एंड में, पूरे साल के एंड में हमने क्या सीखा, पूरे चैप्टर के एंड में हमने क्या सीखा, that is called summative evaluation. Next है डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन। सो डायग्नोस्टिक का मतलब होता है नैदानिक मूल्यांकन, किसी चीज को डायग्नोज करना। अब आप लोग अगर मेरी पढ़ाए हुए तरीके से समझ रहे हो तो मैं देखूँगी कि अच्छा समझ रहे हो, फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर कुछ स्टूडेंट्स नहीं समझ रहे हैं तो मैं डायग्नोज करूँगी, उस चीज को ढूँढने की कोशिश करूँगी, उस प्रॉब्लम को ढूँढने की कोशिश करूँगी, आप में भी और अपने आप में भी, दोनों में ही, एक टीचर में भी एक स्टूडेंट में भी, कि क्या वो चीज है कि आप नहीं समझ पा रहे हो, कि क्या आपको मेरी लैंग्वेज समझ नहीं आ रही, क्या आपको मेरा पढ़ाने का तरीका समझ नहीं आ रहा, या फिर क्या आपको आ, क्या या फिर आपको इंटरेस्ट ही नहीं है, आप सुन ही नहीं, नहीं रहे हो बातों को, क्या प्रॉब्लम हो सकती है। That is called diagnostic, यानी कि हमें ढूंढना है कि क्यों प्रॉब्लम आ रही है, क्या रीजन हो सकता है किसी चीज का। अब है दो चीजें, norm reference and criterion reference, most important. वैसे तो सभी इंपॉर्टेंट है, उसमें से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये दोनों है। नॉर्म रेफरेंस यानी कि मानक मानक संदर्भित मूल्यांकन और क्राइटेरियन यानी कि मानदंड। एक क्राइटेरिया सेट कर दिया जाता है, जो जो स्टूडेंट्स उस क्राइटेरिया को सेटिस्फाई करेंगे वो सेलेक्टेड होंगे, जो सेटिस्फाई नहीं करेंगे वो रिजेक्ट कर दिया जाएँगे, ठीक है। एंड यहाँ पे नॉर्म का मतलब होता है रूल्स। तो किस तरह से रूल्स को ध्यान में रखते हुए इवैल्यूएशन किया जाता है, किस तरह से किसी क्राइटेरिया को रखते हुए इवैल्यूएशन किया जाता है। जैसे कि मान लीजिए मुझे आर्मी में जाना है, तो आर्मी में मान लीजिए सपोज यहाँ पे बोला गया है कि सिक्स फीट हाइट होनी चाहिए, तो अगर ये क्राइटेरिया है, जो जो इसको सेटिस्फाई करेंगे वो पास है, जो जो नहीं करेंगे वो यहाँ पे फेल हो जाएँगे। तो ये होता है क्राइटेरियन रेफरेंस्ड इवैल्यूएशन। सो ये जितने भी टाइप्स हैं इनका बेसिक इंट्रोडक्शन मैंने आपको दे दिया है। नेक्स्ट लेक्चर आप जरूर देखिएगा, वहाँ पे मैं ये सारे के सारे टाइप्स रियल लाइफ एग्जांपल्स एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ लेकर आऊंगी। हर एक चीज आपको इमेजेस की हेल्प से ये समझाऊंगी क्योंकि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर अगला हमारा होने वाला है। सो, अगर आप लोग नए हो हमारे चैनल पे तो बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही रात को नौ बजे, अभी सैटरडे है तो नेक्स्ट क्लास हमारी मंडे को आने वाली है, सो मंडे रात को नौ बजे हमारे चैनल पर जैसे ही ये क्लास शुरू हो जाएगी आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगी, तो बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए। एंड पेपर वन या पेपर टू किसी भी तरह का कोर्स, कोई भी स्टडी मटेरियल अगर आप लोग लेना चाहते हो, अपनी प्रिपरेशन करना चाहते हो, तो आप इस स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर जल्दी से कॉन्टैक्ट कीजिए।